कई लोगों को खाना खाने के बाद अचानक से सीने में जलन शुरू हो जाती है। इसके पीछे कई कारण हो सकते हैं, लेकिन अक्सर यह समय पर न खाने, अधिक खाना, अनहेल्दी खाना और गलत आदतों के कारण होता है। कई बार जलन इसलिए भी होता है क्योंकि आपने ज़्यादा मसालेदार खाना खा लिया है, जिसकी वजह से हर्ट बर्न की समस्या शुरू हो जाती है। सीने में जलन के कारण कई बार लोग दवाई खा लेते हैं, लेकिन ऐसे में दवा खाने की ज़रूरत नहीं, बल्कि कुछ घरेलू नुस्खे आजमाने की ज़रूरत है, क्योंकि दवा के साइड इफ़ेक्ट्स भी होते हैं। सीने में जलन को इन घरेलू उपचार से करें ठीक। सीने में अगर आपको बहुत तेज़ जलन हो रही है तो आप पुदीना फ्लेवर्ड के चुइंगम चबाएं। इसे चबाने से जलन एकदम कम होगा, आपके दांत और शरीर को आराम मिलेगा। और एक चीज़, जब भी चबाएं तो शुगर फ्री चुइंगम ही चबाएं। सीने में जलन को कम करने के लिए बेकिंग सोडा बहुत कारगर है। इसके लिए आप एक गिलास पानी में उसमें एक चौथाई बेकिंग सोडा डालें और फिर इसे मिक्स करके पी लें। इससे आपको पंद्रह मिनट में आराम मिलेगा। आपको बेकिंग सोडा पीने के बाद बेचैनी, उल्टी और सीने में जलन की समस्या कम होती है। कीमोमाइल चाय, सीने में जलन को कम करने के लिए आप कैमोमाइल चाय भी पी सकते हैं। इसमें मौजूद कई तरह के गुण पेट के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। इसे आप खाने के बाद पिएंगे तो काफ़ी ज़्यादा आराम मिलेगा। बादाम, एक मुट्ठी बादाम भी आपके हार्ट बर्न की समस्या को तुरंत ठीक कर देती है। AloeVera, AloeVera से भी आपके सीने की जलन तुरंत ठीक हो सकती है। यह एक नेचुरल हर्ब है, यह आपके शरीर को ठंडा रखती है। सीने में जलन की समस्या होने पर आप AloeVera का इस्तेमाल कर सकते हैं। सेब, अगर आप रोज़ाना सेब खाते हैं तो आपके पेट में मौजूद सभी एसिड तुरंत ठीक हो जाएंगे, क्योंकि एसिड के कारण ही सीने में जलन उठती है। अदरक, रोज़ाना आप खाली पेट अदरक का एक टुकड़ा चबाएं या फिर अदरक की चाय पीने से भी सीने की जलन में राहत मिलता है। ऐसे ही खबरों के लिए देखते रहिए Medical Mike. साथ ही हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना न भूलें।